omshanti. आप सबको स्वागत है चौदह नवंबर की ईश्वर वरदान में। आज परमपिता परमात्मा कहते हैं कि अमृत वेला से लेकर के रात तक जो भी आप कर्म करते हो उसमें आप कर्म योग करें। ये कर्म योगा नहीं है जिसमें कि हम फिजिकल कोई एक्टिविटीज़ करते हैं, शरीर के द्वारा एक्सरसाइज करते हैं, आसन करते हैं। ये परमात्मा के साथ या उनकी याद में होते हुए उनके दिए हुए गाइडेंस के अनुसार मुरली में क्या ठीक है क्या ठीक नहीं है, सोच बोल कर्म हर चीज़ की गाइडेंस जो हमें मिलती है मुरली में, brahmakumaris में, उसके अनुसार जो भी कर्म करते हो, इतने सालों तक जो ज्ञान मिला उसके अनुसार कर्म करते हो, तो उसको कहते हैं कर्म योग। तो परमात्मा की याद में, टीचर की याद में, सदगुरु की याद में, पिता की याद में, परम पिता की याद में करते हुए कर्म को कहते हैं कर्म योग। तो वो सुबह से लेकर के रात तक सोने से पहले तक अगर हम करते हैं तो जो भी हमें कर्म का फल मिलता है वो हमें लेके जाता है सफलता की तरफ। तो परमात्मा कहते हैं अमृत वेले से रात तक याद के विधि पूर्वक हर कर्म करने वाले सिद्धि स्वरूप भवा। अमृत वेले से लेकर रात तक जो भी कर्म करो, याद के विधि पूर्वक करो तो हर कर्म की सिद्धि मिलेगी, मतलब सक्सेस मिलेगा। सबसे बड़े से बड़ी सिद्धि है प्रत्यक्ष फल के रूप में अति इंद्रिय सुख की अनुभूति होना। हम ज़्यादातर सोचते हैं कि मैंने ये कर्म किया है, इसका फल मेरे को एक साल बाद, दो साल बाद, एक महीने बाद, एक दिन बाद मुझे मिले। तो हम उसकी प्रतीक्षा में रहते हैं कि जब वो फल मिलेगा मुझे मेरे कर्म का, जो मैंने इन्वेस्टमेंट करी है उसका जब रिटर्न आएगा तब जाके मैं खुश होऊंगा। लेकिन वो जो बीच का जो प्रोसेस है और वो जो वेटिंग है वहाँ तक की, कि जब फल आएगा तब मुझे खुशी होगी, जब तब जब फल आएगा तब मुझे आनंद होगा, वो ज़्यादातर कलयुगी एक्सपीरियंस है। लेकिन परमात्मा कहते हैं अगर आप मेरी याद में कोई भी कर्म करते हो तो आपसे मुझे जो अति इंद्रिय सुख, मतलब कि जो इंद्रियों के सुख की आप जो वेट कर रहे हो उसके पहले जो सुख मिलता है आपको, मेरे हिसाब से दिए हुए गाइडेंस के अनुसार कर्म करने से, मेरे याद में कर्म करने से, वो जो जर्नी है उस रिजल्ट तक नहीं, वो जर्नी जो बीच की जर्नी है उसमें ही आपको इतना सुख मिल जाता है, आपको इतनी खुशी मिल जाती है कि आपको जब वो रिजल्ट मिलता है तो आपको कोई बहुत ओवर एक्साइटमेंट या आप बहुत ही लो फील करते हो, ये आपको फीलिंग्स नहीं आती हैं, आप न्यूट्रल रहते हो। तो आप पहले ही जर्नी इतनी इंजॉय कर रहे हो कि आपके लिए वो शॉकर नहीं है या आपके लिए वो सस्पेंस नहीं रहा, क्योंकि आपको पता है कि आपने जो भी कर्म किए हैं वो आपने परमात्मा की याद में किए हैं, उनकी दी हुई गाइडेंस के अनुसार किए हैं, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर त्रिकालदर्शी होकर के सोच के कर्म किए हैं कि इसका फ्यूचर में क्या इफेक्ट पड़ेगा, पास्ट में क्या इफेक्ट हुआ था, अब, अब क्या करना चाहिए मुझे ताकि मेरा भविष्य अच्छा हो जाए। ये सब कुछ सोच समझ करके जब आप कर्म करते हो, मतलब परमात्मा की याद में कर्म करते हो, तो जाकर के उसका प्रत्यक्ष फल जो होता है वो बहुत ही सुंदर आता है। लेकिन वो फ्यूचर में आता है। लेकिन प्रेजेंट में जो आप कर्म कर रहे होते हो तो आपको आनंद आ रहा होता है, क्योंकि आप कोई भी कर्म अकर्म नहीं, विकर्म भी नहीं कर रहे होते हो। आप एक प्रकार से जो भी कर्म कर रहे होते हो वो सुकर्म करते हो, कुकर्म नहीं, मतलब कि अच्छे कर्म कर रहे होते हो। तो परमात्मा कहते हैं सबसे बड़े से बड़ी सिद्धि है प्रत्यक्ष फल के रूप में अति इंद्रिय सुख की अनुभूति होना। सदा सुख की लहरों में, खुशी की लहरों में लहराते रहेंगे। हमें वो कर्म करते समय खुशी रहेगी। हम वेट नहीं करेंगे कि भाई एक साथ, एक साल बाद या एक महीने बाद में जब मेरे ये पैसे आएंगे, जब मेरा बिजनेस अच्छा होगा, जब मैंने ये जो सेवा करी है उससे जो ये व्यक्ति को ज्ञान मिला है वो जब तक मुझे रिस्पेक्ट नहीं देगा या जब तक वो ज्ञान में अच्छे से नहीं चलेगा तब तक मुझे खुशी नहीं होगी। नहीं, हम जो समय कर्म कर रहे हैं दिल से और परमात्मा की गाइडेंस से कर रहे हैं तो हमें ऑटोमेटिकली पता होता है कि इसका जो रिजल्ट होगा वो अच्छा हो गया होगा, क्योंकि हमने साफ दिल से कर्म किया है। तो ये प्रत्यक्ष फल भी मिलता है और फिर भविष्य फल भी मिलता है, दोनों मिलेंगे। प्रत्यक्ष फल अभी भी जो आप जर्नी कर रहे हो कर्म करने की और उसका जो रिजल्ट आने वाला है कल परसों, एक मिनट बाद, एक साल बाद, वो तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, वो अच्छा ही मिलेगा, क्योंकि आपने बीज जो डाला है वो आपने बहुत अच्छा डाला है, साफ डाला है बीज। इस समय का प्रत्यक्ष फल अनेक भविष्य जन्मों के फल से श्रेष्ठ है। आप सोचिए, परमात्मा कहते हैं अभी जो हम कर्म करते हैं उसका जो हमें प्रत्यक्ष फल मिलता है, वो जो परमात्मा की याद में किया हुआ जो फल मिलता है वो सतयुग त्रेता में भी नहीं मिलता है हमें। कलयुग में जो अभी हम कलयुग के अंत और संगम युग में जो हम कर रहे हैं फल, आ, कर्म कर रहे हैं, उसका जो हमें फल मिलता है वो अभी के अभी जो हमें मिलता है वो हमें परमात्मा की याद उनके संग में रहने से मिलता है। लेकिन सतयुग त्रेता में हमारे साथ में देवी देवता होंगे, उस समय परमात्मा रिलैक्स कर रहे होंगे, मतलब कि वो रिटायरमेंट में होंगे ऊपर परमधाम में, और हम लोग नीचे पाठ बजा रहे होंगे अपना। लेकिन उस समय हमें परमात्मा की याद नहीं है, क्योंकि हम इतने सुख में होंगे, हमें कोई दुख नहीं होगा, तो परमात्मा को हम सिमरन कब करते हैं आप जानते ही हैं। तो सतयुग त्रेता में जब हम उनका सिमरन नहीं करेंगे, उस समय जब भक्ति नहीं होगी, उस समय ना ज्ञान होगा, उस समय हमें इतना, हम अपने कर्मों को बिल्कुल ही देवत्व में या देवताई संस्कारों से कर रहे होंगे तो हमें उस समय सुख मिलेगा। लेकिन अति इंद्रिय सुख अभी मिलता है, क्योंकि अभी महसूसता होती, क्योंकि हम इंद्रियों के सुख के पीछे भागते हैं। लेकिन जब हम कर्म परमात्मा की याद में करना शुरू करते हैं तो हमें एक कॉन्ट्रास्ट फील होता है कि वो जो सुख के पीछे भागना और परमात्मा की याद में करते हुए कर्म करना कितना अंतर है। जो कि सत्य में हमारे पास में कोई कॉन्ट्रास्ट होगा नहीं, तो हमें उसकी महसूसता होगी नहीं, क्योंकि हर चीज़ वहाँ पे सुख में हो रहा होगा। तो ये प्रत्यक्ष फल भी मिलता है और फिर भविष्य फल भी मिलता है। इस समय का प्रत्यक्ष फल अनेक भविष्य जन्मों के फल के से श्रेष्ठ है। अभी अभी किया, अभी अभी मिला, इसको ही कहते हैं प्रत्यक्ष फल। लोग भी कहते हैं दुनिया में कि अभी कुछ बुरा कर्म करो तो अभी का अभी फल मिलेगा, इंस्टेंट फ्रूट। लेकिन वो इंस्टेंट फ्रूट वो सोचते हैं कि वो कल परसों जब किसी को पता चलेगा हमने ये गड़बड़ करी है, हमने ये चोरी करी है, चकैरी करी है, या हमने कुछ झूठ बोला है, या हमने किसी का नुकसान किया, तो कल जब खुलेगा ऑफिस या दुकान खुलेगी तो पता चलेगा। नहीं, वो नहीं। ये है अभी आपने कुछ करा, गलत सोचा और अभी अभी आपके अंदर गिल्ट फीलिंग आई, अभी अभी आपके अंदर चिंता जागृत हो गई कि उसको पता ना चल जाए, ये महसूसता आना भी क्या है, इंस्टेंट फल है जो कि हमारे सुख को ख़त्म कर देता है। तो क्यों ना हम अच्छे कर्म सीखें और परमात्मा की याद में करते हुए कर्म करें। और वो करना कैसे, उसकी विद्या दी जाती है brahmakumaris इसमें, आप भी आकर के सीखें इसको। omshanti.